माता हिंगलाज मंदिर जो के हिंदुस्तान में नहीं बलकि पाकिस्तान में इस्थित है जिहां दोस्तों ये मंदिर चंद्र कुप पहाड़ी बनी एक गुफा में हिंगोल नदी के पास इस्तित है इस मंदिर में माता पारवती की प्रती रूप प्रतिमा स्थापित है इस मंदिर की सबसे खास बात ये है कि इस मंदिर की देख रेख वे संचालन का काम मुस्लिम समुदाय के द्वारा किया जाता है मुस्लिम समुदाय के नुसार हिंगलाज मंदिर माता तीर्थ को नानी पीर माना जाता है इस मंदिर में भारत से जाने वाले शृद्धालूं के साथ सिंद और कराची से आने वाले भाक्तों की भी अच्छी खासी भीड देखने को आपको मिलती है चंद्र को पहाड की एक गुफा में माता की प्रतिमा इस्थापित है जिसमें किसी भी प्रकार के पट या गेट की विवस्ता नहीं है मंदिर की गुफा तक पहुचने के लिए पत्थर के सीरी बनी हुई है जिसके चड़ने पर पहले गणपती महराज की प्रतिमा स्थापित है फिर माता की गुफा प्रारंब होती है माता की परिक्रमा करने इसके लिए गुफा के एक सिरे से परिक्रमा प्रधाम प्रारम करने पर उसी जगे वापस आ जाते हैं यह परिक्रमा का प्रभावित और प्राकृतिक रूप के माना जाता है इस मंदिर माता सती को, कोठरी तथा भगवान शंकर को भीम लोचन भहरफ के रूप में स्थापित किया गया है मंदिर परिशर के अंदर ही गनेश भगवान माता कालिका की प्रतिमा स्थापित है मंदिर परिसर के पास में ही भ्रम कुंड और तीर कुंड के नाम से दो कुंड बने हुए है। इन कुंडों में और इन कुंडों से मानिता ये है कि माता यहाँ प्रते दिन सुभ़सनार करने आती हैं। जब माता सती ने अपने पिता प्रजापती दक्ष द्वारा अपमानित किये जाने पर अपने आपको यग गुंड में समर्पित कर दिया था तब भगवान शंकर ने क्रोध में आकर माता सती के जले हुए शरीर को लेकर तांडफ किया था भगवान शंकर को शांद करने के लिए विश्नु भगवान ने माता सती के जले हुए शरीर के टुकड़े कर दिये थे माता सती के शरीर के अंक जिस जिस इस्थानों पर गिरे उसे शक्ती पीट कहा गया है और मंदिरों का निर्मान करवाया गया मानिता है कि हिंगलाज मंदिर में माता सती के शरीर का प्रधम हिस्सा यानि की सर आकर गिरा था माता के शरीर से बाकी हिस्से भारत की कई स्थानों पर गिरे जहां शक्तिपीटों का निर्मार किया गया इस मंदिर की धार्मिक मानिता क्या है मंदिर परिसर के बाहर रख लगभग दस फीट लंबा चलते हुई अंगारों का बाड़ा बनाया गया है इस बाड़े को हिंदु धर्म के अनुसार चुल और मुस्लिम धर्म के अनुसार अलावा कहा जाता है मानेता अनुसार माता ने प्रकट होकर ये वर्दान किया कि जो भी इस चुल को नंगे पैर चल कर पार करेगा उसकी सभी मनुकामनाय कोण होगी हिंदु वे मुस्लिम दोनों धर्म के अनुसार इस प्रथा को पूरा करने से मनुकामनाय अवश्य पूरी होती है किसी भी भक्त को इस जलते हुए अंगारों के चुल या अलावा को पार करते समय किसी भी प्रिकार की कोई हानी नहीं होती इस मंदिर में आरती और दर्शन और प्रशाद कैसे मिलता है चलिए जानते हैं वैसे तो दर्वाजे ना होने के कारण ये मंदिर भक्तों के लिए हमेशा ही खुला रहता है मगर दर्शन सुब़ 6 बजे से शाम के 7 बजे तक आप कर सकते हैं माता का दिन में दो बाद आरती की जाती है जोकि 6 बजे से शाम 7 बजे तक की जाती है प्रिशाद की रूप में या हिंदू धर्ण के लोगों द्वारा अगर्बत्ती नारियल वे लाल चुंद्री और इलाइची दाने और मुस्लिम भगतों के द्वारा लाल कपड़ा अगर्बत्ती इत्र फूल और सिर्नियादी अर्भित किया जाता है है ना एक ऐसा मंदिर जहां पर हिंदू ही नहीं बलकि मुस्लिम भी माता के भगते हैं जै माता हिंगलाज दोस्तों अगर आपको ये ज्वानकारी पसंद आई हो तो आप मेरे चैनल अध्यातमी कहानियों को तुरन से लाइक कीजे शेर कीजे और सस्क्राइब कीजे मैं आपको मिलती हूँ जल्दी ही इसी चैनल पर नई रोचक जानकारी और कहानी के साथ आप देख रहे थे आपका अपना पसंद आप यूट्यूब चैनल अध्यातमी कहानिया